Hello everyone, warm welcome to all of you. इस वीडियो में हम सुपर क्लास tetrapoda की फोर क्लासेस जैसे amphibia, Reptilia, Aves and Mammalia को डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं class Amphibia. Amphibia means dual life. देखिए amphibia क्लास के एनिमल्स जो होते हैं वो aquatic as well as terrestrial दोनों हैबिटेट में रह सकते हैं। इनके अंदर टू पेयर्स ऑफ लिम्स मिलते हैं। इनका बॉडी टू पार्ट में डिवाइड होता है, like head and trunk. Tail जो होती है it may be present in some, कुछ एनिमल्स के अंदर टेल प्रेजेंट होती है। इनकी स्किन जो होती है मॉइस्ट होती है और उस पर स्केल्स नहीं मिलते हैं। इनके आईज के ऊपर आईलिड्स प्रेजेंट होती है और इनमें ईयर के फॉर्मेट में tympanum प्रेजेंट होता है। देखिए tympanum क्या होता है? Tympanum is a thin tense membrane covering organ of hearing. इनका जो हियरिंग ऑर्गन है उसको कवर करने वाली थिन टेंस मेम्ब्रेन को tympanum कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए cloaca. Alimentary canal, urinary and reproductive tracts open into a common chamber known as cloaca. देखिए cloaca is a kind of common chamber, एक ऐसा कॉमन चैम्बर है जहाँ पर एलिमेंट्री कैनाल, यूरिनरी और रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट तीनों एक साथ एक जंक्शन पे खुलते हैं, उसको क्लोएका कहते हैं। और क्लोएका जो है वो आउटसाइड, बॉडी के आउटसाइड ओपन होता है। नेक्स्ट देखिए रेस्पायरेशन, तो इनमें वो गिल्स, लंग्स और स्किन की हेल्प से हो सकता है। इनमें थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है जो टू ऑरिकल और वन वेंट्रिकल से बना होता है। इनका बॉडी टेम्परेचर, ये कोल्ड ब्लडेड एनिमल होते हैं। देखिए इनका बॉडी टेम्परेचर आउटसाइड एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग चेंज होता है, इसको हम पोइकिलोथर्मस भी कह सकते हैं। इनमें सेक्सुअलिटी देखिए, sexes are separate, male female जो होते हैं वो अलग-अलग होते हैं। इनमें फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है, बॉडी के बाहर होता है। और ये ओवीपेरस होते हैं, ये एग्स ले करते हैं। इनमें डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है, it means ये लार्वा का फॉर्मेशन करते हैं। एग्जाम्पल देखिए, ब्यूफो इसको टॉड कहते हैं, राना फ्रॉग कहा जाता है, हाइला इसको ट्री फ्रॉग कहते हैं, सेलामेंड्रा इसको सेलामेंडर कहते हैं, और ichthyophis जो होता है वो लिम्बलेस एम्फीबियन होता है। आपको यहाँ पर टू इमेज गिवन है। इमेज ए जो है वो सेलामेंड्रा का है, इमेज बी जो है राना मीन्स फ्रॉग का है। नेक्स्ट क्लास देखिए रेप्टिलिया। अब देखिए रेप्टिलिया जो है एक तरह का लैटिन वर्ड है, ऑलराइट। इसका मतलब होता है रिपेयर, और रेप्टम, या इसको क्रीप या क्रॉल कहते हैं। ऐसे एनिमल जो रैंक कर चलते हैं, इस नाम से इसको रेप्टिलिया रखा गया है। और इनका हैबिटेट जो होता है मोस्ट ऑफ केस में ये टेरेस्ट्रियल होते हैं, लैंड पे रहते हैं। बॉडी कवरिंग देखिए, body is covered by dry and cornified skin. इनके बॉडी पर ड्राई और कॉर्निफाइड स्किन मिलता है। देखिए कॉर्निफाइड स्किन जो है रेप्टाइल्स के एपिडर्मिस से बना हुआ आउटर मोस्ट स्किन है और जो केरेटिनोसाइट से बना होता है, और इसमें कॉर्निफिकेशन की हेल्प से इस तरह की स्किन का इनमें फॉर्मेशन होता है, इसलिए इसको हम कॉर्निफाइड स्किन कहते हैं। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर स्केल्स आर प्रेजेंट, इनके ऊपर स्केल्स प्रेजेंट होते हैं और स्केल्स को स्क्यूट्स भी कहते हैं, ठीक है। Snakes and lizard shed their scales as skin cast. Snake और लिजार्ड जो हैं अपने आउटर मोस्ट स्किन को एक कंप्लीट कवरिंग के फॉर्म में सेपरेट करते हैं, इसको स्किन कास्ट कहते हैं। ईयर देखिए, they do not have external ear opening, इनके अंदर एक्सटर्नल ईयर ओपनिंग नहीं होता, लेकिन इनमें टिम्पेनम जो है वो रिप्रेजेंट ईयर, टिम्पेनम जो है वो ईयर को रिप्रेजेंट करता है। लिम्स देखिए, if present then two in pair. देखिए कुछ, देखिए अगर लिम्स मतलब लेग्स प्रेजेंट है तो टू पेयर में रहेंगे, अगर नहीं है तो वो स्नेक जैसे होता है, उनके अंदर लिम्स या लेग्स नहीं मिलते हैं। हार्ट देखिए, इनका हार्ट थ्री चैम्बर्ड होता है, इसमें टू ऑरिकल और वन वेंट्रिकल मिलता है। आपको ध्यान रखना है कि एक एक्सेप्शन के फॉर्म में क्रोकोडाइल जो होता है वो भी रेप्टाइल है, लेकिन क्रोकोडाइल के अंदर फोर चैम्बर्ड हार्ट मिलता है, ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये भी पोइकिलोथर्मल होते हैं, it means इनका बॉडी टेम्परेचर आउटसाइड एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग चेंज होता रहता है। इनमें मेल फीमेल जो है कंप्लीटली सेपरेट एनिमल्स होते हैं। फर्टिलाइजेशन जो होता है वो इनके अंदर इंटरनल होता है, बॉडी के अंदर होता है। नेक्स्ट देखिए रिप्रोडक्शन, ये ओविपेरस होते हैं बेसिकली, ये एग ले करते हैं। इनमें डेवलपमेंट डायरेक्ट होता है, it means इनके अंदर लार्वल स्टेज नहीं आती है। एग्जाम्पल्स देखिए, किलोन इसको टर्टल कहते हैं, टेस्ट्यूडो ये टॉर्टोइज हो गया है, कैमेलियन को ट्री लिजार्ड कहते हैं, calotes जो है गार्डन लिजार्ड होता है, crocodilus क्रोकोडाइल होता है, alligator alligator कहते हैं इसको, hemidactylus को वॉल लिजार्ड कहते हैं, ध्यान रखिएगा। पॉइजनस स्नेक जो है नाजा इसको कोबरा कहते हैं, बैंगरस को क्रेट कहते हैं और, और वाइपरा जो है ये वाइपर हो गया है। आपके सामने फोर इमेज गिवन है। इमेज ए जो है वो कैमेलियन का है, इमेज बी जो है crocodilus का है, इमेज सी जो है वो किलोन का है और इमेज डी जो है वो नाजा का है। Next class is Aves. देखिए एवीज के अंदर कुछ वेरियस कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर होते हैं, like number one is presence of feather, इनके अंदर फेदर्स प्रेजेंट होते हैं जो फ्लाई में हेल्प करते हैं। Most of them can fly except flightless bird like ostrich. Maximum bird जो है वो फ्लाई कर सकते हैं, लेकिन ऑस्ट्रिच जो होता है वो फ्लाई नहीं कर सकता है। और इनके अंदर बीक प्रेजेंट होते हैं, इनमें चोंच प्रेजेंट होती है।
देखिए इनमें फोर लिम्स जो होते हैं वो विंग्स के अंदर मॉडिफाइड हो गए हैं, ठीक है। इनमें हिंड लिम्स जो होते हैं they have scales and scales are modified for walking, swimming and clasping the tree branches. Hind limb जो होते हैं इनके अंदर उन पर स्केल्स मिलते हैं और वो वेरियस फंक्शन परफॉर्म करते हैं, भागने में या स्विम करने में या फिर ट्री ब्रांचेज के ऊपर अपने आप को ठहराने में, उनको पकड़ने में, क्लैस्पिंग में वो हेल्प करते हैं। स्किन देखिए, it is dry and only oil gland is present at the base of tail. इनके टेल के बेस पर ऑयल ग्लैंड्स प्रेजेंट होती है, बट इनकी स्किन जो होती है वो ड्राई होती है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए endoskeleton, it is fully ossified. ये कम्प्लीटली बोनी होता है, बोन से बना होता है। And the long bones are hollow with air cavities. इनकी जो लॉन्गर बोन है ये इनके अंदर एयर कैविटीज मिलना इनका एक यूनिक फीचर है। इनको न्यूमेटिक बोन कहते हैं, जो उनको फ्लाई करने में हेल्प करते हैं। डाइजेस्टिव ट्रैक्ट देखिए, it has additional chambers like crop and gizzard. कई बार पूछा जाता है, देखिए एविज क्लास के एनिमल्स में क्रॉप एंड गिजार्ड मिलता है। बेसिकली बर्ड के अंदर यहाँ पर क्रॉप एंड गिजार्ड मिलना एक यूनिक फीचर होता है। इनका हार्ट फोर चैम्बर्ड होता है, जहाँ पर two auricles and two ventricles होते हैं। इनका बॉडी टेम्परेचर जो होता है, देखिए ये वार्म ब्लडेड होते हैं बिकॉज इनके अंदर प्योर और इम्प्योर ब्लड, इनके अंदर ऑक्सीजनेटेड एंड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होता है वो आपस में मिक्स नहीं होता है, तो ये वार्म ब्लडेड या होम्योथर्मस होते हैं। इनका बॉडी टेम्परेचर एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग चेंज नहीं होता है, कांस्टेंट रहता है। It means they can maintain a constant body temperature. Alright, फिर देखिए respiration, it is by lungs. इनके अंदर लंग्स प्रेजेंट होते हैं और air sacs connected to the lungs supplement respiration. Air sacs जो होते हैं इनका कनेक्शन लंग्स के साथ भी होता है। सेक्सेस सेपरेट होते हैं, इट मीन्स मेल फीमेल अलग-अलग होते हैं। फर्टिलाइजेशन जो होता है वो बॉडी के अंदर होता है, उसको बोलते हैं इंटरनल। और ये सब एग ले करते हैं, ये ओवीपेरस होते हैं। देखिए इनमें डेवलपमेंट डायरेक्ट होता है, इट मीन्स इनमें लार्वल स्टेज नहीं मिलती है। एग्जाम्पल्स देखिए, कॉर्वस इसको क्रो कहते हैं, कोलंबा पिजन कबूतर हो गया है, सीटाक्यूला पैरट है, Struthio ostrich, Pavo peacock, Aptenodytes penguin हो गया है, नियोफ्रॉन जो है इसको वल्चर कहा जाता है। आपके सामने फोर इमेजेस हैं। इमेज ए जो है नियोफ्रॉन, इट मीन्स वल्चर का है। इमेज बी जो है वो स्ट्रूथियो, इट मीन्स ऑस्ट्रिच का है। इमेज सी जो है सीटाक्यूला, इट मीन्स पैरोट का है। और इमेज डी जो है वो पैवो मीन्स पीकॉक का है। ऑलराइट, लास्ट क्लास देखिए मैमेलिया। तो इनका हैबिटेट देखिए, they are found in variety of habitats like polar ice caps, desert, mountains, forest, grasslands and dark caves. Everywhere. Some mammals can fly और लिव इन वाटर। कुछ मैमल जो है फ्लाई भी कर सकते हैं और कुछ पानी के अंदर भी रहते हैं। इनका यूनिक फीचर देखिए, प्रेजेंस ऑफ मैमरी ग्लैंड। देखिए इनके अंदर मैमरी ग्लैंड्स होती है, जिस मैमरी ग्लैंड की हेल्प से वो अपने बच्चे को या न्यू बॉर्न को फीडिंग कराते हैं। तो इनमें मैमरी ग्लैंड का मिलने के कारण इनको मैमेलिया में रखा जाता है। They nourish their young ones using mammary gland. ठीक है, लिम्स देखिए, टू पेयर्स ऑफ लिम्स मिलते हैं जो वॉकिंग, क्लाइंबिंग, बरोविंग, स्विमिंग और फ्लाइंग ऐसे वेरियस वर्क्स में काम में आते हैं। इनके स्किन पर हेयर्स मिलते हैं। ईयर में देखिए इनके पास में एक्सटर्नल ईयर मिलता है जिसको पिन्ना, ईयर पिन्ना कहा जाता है। तो ईयर पिन्ना जो है मैमेलिया के एनिमल्स के अंदर मिलता है। फिर देखिए teeth, these are of different types located in jaw. देखिए मैमल्स के अंदर अगर हम ह्यूमन की बात करें तो हमारे अंदर टीथ जो है दो बार आते हैं और फोर टाइप्स के होते हैं। इसको हम डाइफियोडोंट एंड हेट्रोडोंट भी कहते हैं। तो ये एक तरह का मैमेलियन फीचर होता है। हार्ट देखिए फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है, इसमें two auricle and two ventricles मिलते हैं। और देखिए बॉडी टेम्परेचर, तो ये होम्योथर्मस होता है। इट मीन्स मैमल्स के बॉडी का टेम्परेचर एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग चेंज नहीं होता है। इनमें रेस्पिरेशन लंग्स से मिलता है। सेक्सेस सेपरेट होते हैं, मेल फीमेल अलग-अलग मिलते हैं। फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, फीमेल के अंदर होता है। ठीक है, और ये विविपेरस होता है but with few exception. It means ये अपने बच्चे को, अपने न्यू बॉर्न बेबी को बर्थ करते हैं, बट कुछ एक्सेप्शन भी हैं। और इनमें डेवलपमेंट जो है वो डायरेक्ट होता है। इट मीन्स यहाँ पर लार्वल स्टेज नहीं मिलता है। एग्जाम्पल देखिए, जो ओवीपेरस मैमेलियन है उसका नाम है ornithorhynchus प्लेटिपस। देखिए ए इमेज जो है वो ornithorhynchus का है, प्लेटिपस का है। एक अकेला ऐसा मैमल जो एग ले करता है, ओवीपेरस है, वो कौन है? प्लेटिपस होता है। ठीक है ना, बाकी सभी एग्जाम्पल जो वो विविपेरस के होते हैं। इट मीन्स वो अपने जैसे बच्चों को, न्यू बॉर्न को बर्थ करते हैं। तो अभी जो एग्जाम्पल है वो सब विविपेरस के हैं, like Macropus means kangaroo, Pteropus means flyingfox, Camelus means camel, Macaca means monkey, Rattus means rat, Canis means dog, Felis cat, Elephas elephant, Equus horse, Delphinus ये कॉमन डॉल्फिन को कहते हैं। ठीक है, बेलेनोप्टेरा जो है ब्लू वेल का नेम है, ध्यान रखिएगा कई बार पूछा जाता है। पैंथेरा टिग्रिस टाइगर के लिए और पैंथेरा लियो लायन के लिए। आपके सामने फोर इमेज है। इमेज ए जो है देखिए ornithorhynchus का है, एक ऐसा अकेला या ओनली द एग्जाम्पल प्लेटिपस होता है, ornithorhynchus होता है जो एग ले करता है, ओविपेरस होता है। बाकी सभी मैमल जो होते हैं वो विविपेरस होते हैं। बी इमेज देखिए, ये मैक्रोपस का जो kangaroo है, ठीक है। सी इमेज जो है ये pteropus मीन्स बैट का है और डी इमेज जो है बेलेनोप्टेरा का है जो ब्लू वेल का है। Thank you very much, have a nice day.